वैशाली के गुरोल थाना च्छतर के आधमपुर में चार दिनों से लापता नवालिक लड़की का शब कुए से ब्रामत होने के बाद इलाके में संसनी फैल गई परजनों ने प्रेम परसंग में नवालिक की हत्या का आरोप लगाया है घटना का पता चलने के बाद मौके पर लोग की भारी भीर जमा हो गए वहीं ग्रामीनों की सूचना पर मौके पर पहुची पुलिस ने कुए से शब को बाहर निकाला जिसके बाद परजनों ने मिर्तक लर्की की पहचान की मिर्तक लर्की की पहचान होने के बाद परजनों में कोहरा मच गया परजनों ने आरोप लगाया कि प्रेम परसंग में लर्की को अगवा कर उसकी हत्या कर दी गई है और साच छुपाने के लिए उसे कुए में फेक दिया गया है कुए से सब बढ़ामत होने के बाद पुलिस ने सब को अपने कबजे मिले कर पोष्ट माटम के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है और पुलिस मामले की छानवीन में जुट गई है पर जोनों ने गाउं के ही लरकों प्रहत्या का आरोप लगाया है इस मामले में अभी तक किसी की गिरफतारी नहीं हुई है पुलिस का कनाय की पूरे मामले की छानवीन की जा रही है छानवीन के बाद ही किसी नतीजे पर पहुचा जा सकेगा वहीं इस मामले में सभी आरोपियों को गिरफतार किया जागा वहीं बताया जा रहा है कि मृतिका की प्रोष कही एक लर्के से प्रेम परसंग चल रहा था जिसके कारण काफी बिबाद भी हो रहा था जिसको लिकर कुछ दिन पहले बंचायत भी बुलाई गई थी जिसमें लर्की को अगवा करने की धंकी दी गई थी जिसके बाद से लर्की गाइब थी पर जोनोंने दुसकर्म की भी आसंका जताई है तो वही कासी मिया के बेटा के हम पूछे आए तब नहीं आया है अबे नहीं किया जह अधे नहीं किया जिशन दुसके बाद में एक आदी मुंको अक्तर के बेटा है धंकी दिया कि तुमको चारोज के अंदरमें तुमको भच्ची के उठ्वा देए है हो अ हमको इवए लिख़ थी कर tips सब्सक्त करके हम रके हुए कि अर्व कर दिये थे वाकि था कि स solves के जना नहीं देखा है वह को हमको तो नहीं देखा बहुत आ दे Hahah on Communication, आप का हम के चोड़ा पर से अरा हैं तर जो कि एद्धार हैं ही मैं किचा वाज rep проп के 측ts प्रहन करके उसके बाद में हतिया कर दिया है